नेल्सन मंडेला के अनमोल विचार vertical bar Nelson Mandela quotes in Hindi. जब मैं बातचीत कर रहा था तब मैंने जो कुछ सीखा वह यह था कि जब तक मैं खुद को नहीं बदलूंगा, मैं दूसरों को नहीं बदल सकता। मैंने सीखा कि साहस भय की अनुपस्थिति नहीं, बल्कि उस पर विजय है। बहादुर वह नहीं है जिसे डर नहीं लगता, बल्कि वह है जो उस डर को जीत लेता है। संसार में अच्छाई और बुराई के बीच निरंतर संघर्ष चलता रहता है। अच्छे लोगों पर निर्भर है कि वे सही पक्ष का चुनाव करें। लोगों को उनके मानवाधिकारों से वंचित करना उनकी मानवता को ही चुनौती देना है। कोई भी आदमी या संस्थान जो मेरी गरिमा को लूटने की कोशिश करेगा, वह हार जाएगा। आंशिक स्वतंत्रता जैसी कोई चीज नहीं होती। आज़ादी की राह कहीं भी आसान नहीं है और हम में से कई लोगों को अपनी इच्छाओं के पहाड़ पर पहुंचने से पहले बार-बार मौत की छाया की घाटी से गुजरना होगा। एक अच्छा दिमाग और एक अच्छा दिल हमेशा एक जबरदस्त संयोजन होता है। एक ऐसी दुनिया बनाना हमारी शक्ति से परे नहीं है जिसमें सभी बच्चों की अच्छी शिक्षा तक पहुंच हो। यह हमेशा असंभव सा लगता है जब तक कि पूरा न हो जाए। मुक्त होने का अर्थ केवल अपनी जंजीरों को तोड़ना नहीं है, बल्कि इस तरह से जीना है जो दूसरों की स्वतंत्रता का सम्मान करे और उसे बढ़ाए। समय बदल रहा है, हमें भी बदलने की जरूरत है। स्वतंत्रता के साथ जिम्मेदारियां आती हैं और मैं इसमें देर करने की हिम्मत नहीं करता क्योंकि मेरी लंबी यात्रा अभी समाप्त नहीं हुई है। क्या वास्तव में कोई सोचता है कि उन्हें वह नहीं मिला जो उनके पास था क्योंकि उनके पास प्रतिभा या ताकत या धीरज या प्रतिबद्धता नहीं थी? एक बड़ी पहाड़ी पर चढ़ने के बाद ही पता चलता है कि और भी बहुत सी पहाड़ियां चढ़नी बाकी हैं। शिक्षा व्यक्तिगत विकास का महान इंजन है। मैंने धैर्य रखना सीखा जब लोग अपने विचार सामने रखते हैं, भले ही मुझे लगता है कि वे विचार गलत हैं। ऐसे बहुत से पुरुष और महिलाएं हैं जिनका कोई विशिष्ट स्थान नहीं है, लेकिन समाज के विकास में उनका योगदान बहुत बड़ा रहा है। आजीवन विद्यार्थी बनो, अधिक से अधिक पुस्तकें पढ़ो। जब तक हमारी दुनिया में गरीबी, अन्याय और घोर असमानता बनी रहती है, हम में से कोई भी वास्तव में आराम नहीं कर सकता। साहसी लोग शांति के लिए क्षमा करने से नहीं डरते। हमें उन लोगों को कभी नहीं भूलना चाहिए जिनके कंधों पर हम खड़े हैं और जिन्होंने स्वतंत्रता के लिए सर्वोच्च कीमत चुकाई है। इस धरती पर कोई भी शक्ति मानवीय गरिमा की प्यास को नष्ट नहीं कर सकती।
हालांकि मैं एक मिलनसार व्यक्ति हूँ, मुझे एकांत और भी अधिक पसंद है। कोई भी देश वास्तव में तब तक विकसित नहीं हो सकता जब तक कि उसके नागरिक शिक्षित न हों। अतीत को भूल जाओ। मैंने हमेशा खुद को सबसे पहले एक अफ्रीकी देशभक्त के रूप में माना है। मैं जातिवाद से घृणा करता हूँ क्योंकि मैं इसे एक बर्बर चीज मानता हूँ, चाहे वह किसी अश्वेत व्यक्ति से हो या श्वेत व्यक्ति से। मैं कोई मसीहा नहीं था, बल्कि एक साधारण व्यक्ति था जो असाधारण परिस्थितियों के कारण नेता बन गया था। अहिंसा एक अच्छी नीति है जब परिस्थितियां अनुमति देती हैं। शिक्षा सबसे शक्तिशाली हथियार है जिसका उपयोग आप दुनिया को बदलने के लिए कर सकते हैं।
Thanks for watching Inspirational Quotes, subscribe, like and share.